Hello friends, welcome to my YouTube channel E Bole To English. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Idioms and phrases की, जो कि हमारे origin वाली सीरीज़ का नेक्स्ट पार्ट है, जिसमें हम लोग idiom को उसके origin या फिर स्टोरी के थ्रू क्लियर करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट idiom दे रखा है upset the apple cart. तो फ्रेंड्स, पहले हम लोग इस idiom की मीनिंग क्लियर कर लेते हैं। देखिए, अपसेट मीन्स आप लोग पता ही होगा, अपसेट मीन्स क्या होता है, बिगाड़ना। तो आप लोग इसका मीन्स याद रखिए। अपसेट मीन्स क्या होता है, किसी चीज़ को बिगाड़ना, बेकार करना, उसे हम लोग कहते हैं अपसेट। और एप्पल, एप्पल मीन्स आप लोग पता ही होगा सेब होता है। और कार्ट, कार्ट आप लोगों ने अगर कभी आप लोग मॉल में गए होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा, जिसमें हम लोग कुछ सामान को कलेक्ट करते हैं, जिसमें हम लोग को एक टोकरी टाइप की दी जाती है, जो किसकी होती है, स्टील की होती है, जिसमें व्हील लगे होते हैं। तो वही हम लोग की क्या होती है, कार्ट होती है। या फिर आपने कभी फल या सब्जियों को लाते हुए देखा होगा, जो कि क्या रखे रहते हैं, कार्ट, प्लास्टिक की कार्ट होती है, उसी के अंदर फल या फिर कह सकते हैं सेब या फिर टमाटर रखे होते हैं। तो आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा। तो उसे अभी हम लोग उसमें पिक्चर में भी देख लेंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता लग गया होगा, upset the apple cart यानी एप्पल की कार्ट को आप कहीं ना कहीं बिगाड़ रहे हैं, उसे कहीं तोड़ फोड़ रहे हैं, या फिर कह सकते हैं एप्पल को आप लोग फेंक रहे हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं upset the apple cart. तो फ्रेंड्स, इस idiom का मीनिंग जो है वो हमारी इस idiom में ही छिपा हुआ है, जिसे हम लोग इसके मीनिंग से क्लियर कर सकते हैं। तो जिसका मीन्स होता है टू फेल प्लान, यानी आपका प्लान जो है कहीं ना कहीं फेल हो गया है, या फिर स्पॉइल समथिंग, कोई चीज़ बिगाड़ देना, उसे हम लोग कहते हैं upset the apple cart. तो चलिए फ्रेंड्स, अगर इस idiom की origin की बात करें तो फ्रेंड्स इस idiom का origin क्लियरली डिफाइंड नहीं है, तो इसे हम लोग एक स्टोरी के थ्रू लर्न कर लेते हैं। तो चलिए हम लोग इसको एक पिक्चर के थ्रू क्लियर करते हैं।
तो फ्रेंड्स
पास्ट टाइम में कुछ फार्मर थे जो सेब की खेती करते थे और वे अपने सेब को खुद ही बाज़ार में बेचने जाते थे। तो एक बार राइटर ने देखा कि जो फार्मर है वो अपने फ्रेश फ्रूट या फिर कह सकते हैं अपने फ्रेश एप्पल को लेकर कार्ट में भरकर वो बेचने के लिए जा रहे थे। जैसा कि आप लोग पिक्चर में देख पा रहे होंगे, एप्पल की क्या है, कार्ट है, यानी एक ठेला टाइप की होती है कार्ट। आप लोगों ने मॉल में देखा होगा और आप लोगों ने बहुत बार फलों सब्जियों की कार्ट देखी होगी। तो उन लोगों ने अपने जो एप्पल थे उस कार्ट में लेकर जा रहे थे, लेकिन उनके मार्केट पहुंचने से पहले ही वहाँ पर कुछ कह सकते हैं हम लोग विलन टाइप के लोग आ गए, या फिर कह सकते हैं गुंडे टाइप के वहाँ पर लोग आ गए। और उन लोगों ने क्या किया, जो उनकी एप्पल की जो कार्ट थी उस कार्ट को क्या किया उन लोगों ने स्पॉयल कर दिया, फिर या फिर कह सकते हैं उनको क्या कर दिया, अपसेट कर दिया। तो राइटर ने देखा और इस idiom का origin यहीं से बना दिया। यानी जो फार्मर थे वो अपनी क्या कर रहे हैं, जो एप्पल की जो उनकी कार्ट है, जो उनका ठेला है, वो लेकर जा रहे थे, लेकिन वहाँ पर कुछ इविल टाइप के लोग आए और उन लोगों ने क्या किया, उनकी जो कार्ट थी उसे अपसेट कर दिया। तो फ्रेंड्स, इस idiom का भी origin यहीं से बना था, राइट। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। यानी upset the apple cart, किसी की एप्पल की कार्ट को अपसेट कर देना, बिगाड़ देना, तो कहीं ना कहीं आप उसका जो प्लान है बेचने का, वो उसका आपने प्लान क्या कर दिया, नष्ट कर दिया, फेल कर दिया, या फिर जो उसका कुछ चीज़ थी उसको आपने क्या कर दिया, स्पॉयल कर दिया। तो फ्रेंड्स, आप इस idiom का origin समझ चुके होंगे, यानी upset the apple cart, जिसका मीन्स होता है टू फेल प्लान या फिर कह सकते हैं स्पॉयल समथिंग। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट idiom की ओर चलते हैं, म्यूजिक, जिसका मीन्स होता है टू फेस क्रिटिसाइज, यानी आलोचना का सामना करना, उसे हम लोग कहते हैं Face the music.
फेस चलते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर इस idiom की origin की बात करें तो इस idiom का origin आर्मी से रिलेटेड है। तो चलिए हम लोग इसे एक पिक्चर के थ्रू, अगर इस idiom की origin की बात करें तो इस idiom का origin पास्ट टाइम की कस्टम से चला आ रहा है।
तो फ्रेंड्स क्लियर कर लेते
यानी जब भी कोई ऑफिसर या फिर कोई सोल्जर कोई गलत काम करते हुए पाया जाता था, तो ऑब्वियसली अगर कोई सोल्जर या फिर कोई ऑफिसर गलत काम करते हुए पाया जा रहा है तो उसे उस पोस्ट से या फिर कह सकते हैं उस जगह से निकाल दिया जाएगा। तो पास्ट टाइम में एक कस्टम थी कि जब भी कोई सोल्जर गलत काम करते हुए पाया जाता था और उसे उस जगह से जब निकाला जाता था तो वहाँ पर म्यूज़िक बजाया जाता था। जैसा कि आप लोग पिक्चर में देख पा रहे हैं, वहाँ पर जो सोल्जर होते थे वो क्या करते थे, प्ले द म्यूज़िक, म्यूज़िक को बजाते थे, ड्रम को बजाते थे। तो कहीं ना कहीं अगर वो म्यूज़िक को बजा रहे हैं तो इससे उसका साइन मिलता था कि वहाँ से कोई ना कोई जो सोल्जर है उसे निकाला जा रहा है, निष्कासित किया जा रहा है। और जब भी उसे निष्कासित किया जाता था तो वहाँ पर ड्रम बजाते थे, वहाँ पर म्यूज़िक बजाते थे, जिससे उस जो अदर सोल्जर था उसे बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा क्या कह सकते हैं हम लोग, बहुत ज़्यादा आलोचना का सामना करना पड़ता था। तो इस idiom का भी origin यहीं से बना था। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यानी राइटर ने देखा प्ले द म्यूज़िक, यानी कहीं ना कहीं म्यूज़िक बजा रहे हैं तो कहीं ना कहीं जो दूसरा ऑफिसर है उसे बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज का सामना करना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। तो इस idiom का भी origin यहीं से हुआ था। तो फ्रेंड्स, आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट idiom की ओर चलते हैं।
हैं।
uncharted waters, जिसका मीन्स होता है अननोन एरिया, या फिर कह सकते हैं जो चीज़ अनफैमिलियर होती है, जिसके बारे में हमें कुछ पता ना हो, उसे हम लोग कहते हैं uncharted waters. तो फ्रेंड्स, जो हमारा idiom दे रखा है, इस idiom में जो वर्ड दे रखे हैं इनके मीनिंग क्लियर कर लेते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे uncharted, तो बहुत बार आप लोगों ने मैप का यूज़ किया होगा और मैप को हम लोग कई बार चार्ट बोल देते हैं। आप लोगों ने बहुत बार भी बोला होगा चार्ट। तो कहीं ना कहीं जो मैप होता है उसमें जो चीज़ें होती हैं वो क्लियरली डिफाइन होती हैं। जो चार्ट होता है उसमें जो भी चीज़ें दे रखी होती हुए हैं वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से क्लियरली डिफाइन होती हैं, वो नोन होती हैं, उसके बारे में एक एक चीज़ हमें क्या होती है पता होती है। लेकिन जब आप चार्ट में अन लगा देंगे, कहीं ना कहीं आप उसका जब अपोजिट बना देंगे तो वो चीज़ अननोन बन जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप इस idiom का मीनिंग क्लियर कर सकते हैं। uncharted यानी जिसके बारे में हमें कुछ पता ना हो, जो चीज़ अनसुलझी हो, उसे हम लोग कहते हैं uncharted. तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, uncharted यानी जिसके बारे में हमें कुछ पता ना हो। और अगर बात करें वाटर्स की, तो वाटर्स का मीन्स होता है जो जल सीमा क्षेत्र होता है उसे हम लोग कहते हैं वाटर्स। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, यानी कहीं ना कहीं जो uncharted जो चीज़ के बारे में पता ना हो और जो जल सीमा है, कहीं ना कहीं जो जल सीमा है उसके बारे में हमें पता नहीं है, तो उसे हम लोग कहते हैं uncharted वाटर। तो आप लोग इस idiom का मीनिंग इस idiom से क्लियर कर सकते हैं, यानी जिस वाटर की जिस सीमा के बारे में हमें पता ना हो, जिस, जिस जल सीमा के बारे में हमें पता ना हो, उसे हम लोग कहते हैं uncharted waters, जिसका मीन्स होता है अननोन एरिया। तो चलिए इसे भी एक पिक्चर के थ्रू क्लियर कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस idiom का origin क्लियरली डिफाइन नहीं है, तो इसे हम लोग एक स्टोरी के थ्रू समझ सकते हैं, या फिर कह सकते हैं इस idiom को उसी के idiom की मीनिंग से समझ सकते हैं। जैसा कि आप लोगों ने देखा था uncharted, तो कहीं ना कहीं जो चीज़ uncharted है उस चीज़ के बारे में हमें पता नहीं है, कोई ज्ञान नहीं है, वो चीज़ अननोन है। uncharted मीन्स क्या हो जाएगा, जो चीज़ अननोन होगी। और वाटर्स मीन्स आप लोगों को पता ही है, मैंने बताया है, जो जल सीमा क्षेत्र होती है, तो कहीं ना कहीं जो जल सीमा क्षेत्र है, आप किसी जगह पर नाव से गए और उस जल सीमा क्षेत्र के बारे में आप लोगों को कोई चीज़ पता नहीं है, uncharted है, तो कहीं ना कहीं वो जो जगह होगी वो आपके लिए अननोन एरिया होगी, या फिर कह सकते हैं जो चीज़ आपके लिए क्या हो, आ, कह सकते हैं अनसुलझी हो, उसे हम लोग कह देते हैं uncharted वाटर। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इस idiom का मीनिंग आप लोग इस idiom से ही ध्यान रख सकते हैं, यानी जो चीज़ uncharted वाटर है वो चीज़ अननोन एरिया है, अनफैमिलियर है, अननोन है, तो उसे हम लोग कहते हैं uncharted वाटर। तो इस प्रकार हमारे तीनों idiom समाप्त हुए। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा, और आप अपने जो भी सुझाव देना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स पर दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।